नमस्कार मैं हूँ विजया और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट दिपिका पादुकोर के फैंस के लिए एक अच्छी ख़बर दिपिका पादुकोर का वैक स्टैचू लंदन के मैडम तुसाथ म्यूजियम में लगेगा इस बारे में दिपिका पादुकोर ने फैस्बुक पर लाइव चैट के दरान फैंस को बताया हलाकि ये साफ नहीं हुआ कि वो किस लुक में म्यूजियम में नज़राएंगी जी हाँ दिपिका पादुकोर का पहला वैक स्टैचू लंदन के मैडम तुसाथ म्यूजियम में लगेगा बेशक उनके फैंस के लिए ये एक बड़ी खबर है और इसे दिपिका पादुकोर ने खुद लाइव चैट पर शेयर किया 32 साल के दिपिका पादुकोर बॉलिवोड में अपनी एक खास पहचान बना चुकी है उनका हर रोल बेहतरीन होता है वैसे उनकी फैन फॉलोइंग ग्लोवल लेवल पर है और वैक स्टैचू की ये खबर इसी बात का सुबूत है दिपिका पादुकोर ने बताया था कि वो फेस्बुक पर अपने फैन से बात करेंगी साथ ही उनके पास एक खास खबर भी है बताने के लिए इसी लाइव वीडियो में दिपिका पादुकोर ने खुलासा किया था कि उनका वैक स्टैचू जल्दी मैदम तुसाद में नज रही थी वहीं फैन्स को भी इस बात की खुशी है कि उनका पुतला उस जगह लगेगा जहां एंजलीना जोली जैसी बड़ी हस्तियों के स्टैचू लगे हुए हैं हलाकि दिपिका पादुकोर ने भी ये साफ नहीं किया कि ये स्टैचू आखिर उनके किस लोग को जाएगा या फिर स्टाइल स्टेटमेंट इस पुतले में जलकेगी वहीं फेस्बुक लाइब के दरान दिपिका पादकॉंट से जब फैंस ने पूछा कि अगली फिल्म में वह कम नजर आएंगे तोन्होंने कहा कि इस बारे में भी जल्दी बात होगी आपको बता दे कि दिपिका पादकॉंट और रनवीर सिंकी शादी की भी चर्चा हो रही है माना जा रहा है कि इसके लिए नेवंबर की एक डेट तै की गई है जब उनकी शादी होगी तो ये है दिपिका के फैंस के लिए अच्छी खबर कि अब वो मैडम तुसाद में आएंगी नजर ये है दिपिका का जबर्दस स्टार्डम इस वीडियो में फिलाल इतना ही